सबसे पहली बात ये है, कि जब हम नागपूर में यहां मना रहे हैं, तो जो लोग नागपूर को संग भूमी बनाना चाहते हैं, उनको हम चुनावती देना चाहते हैं, जब तक कॉंग्रेस पार्टी जिन्दा रहेगी, जब तक इस देश में एक भी कॉंग्रेसी कारिकरता जिन्दा रहेगा, अपने रक्त के आखरी कत्रे तक, नागपूर को संग भूमी नहीं, दिख्षा भूमी बना करके रखेगा, इस बात को याद रखिएगा, तेरी आवाज जहां तक पहुँच रही है, मैं सबसे पहले महराष्ट्रा की इस महान भूमी को, टॉक्टर बाबा सहाब भीमरा अमबेदकर, छत्रपती सिवाजी महराज, साहुजी महराज, अन्ना भाव साठे, गाडगे महराज, संतुका राम, आंदोलनों और क्रांतियो की भूमी, साबित्रिवाई फूले की इस भूमी को नमन करता हूँ, आपको प्रणाम करता हूँ, राथियों बिना किसी आवचारिक्ता के, मैं सम्मानित मंच का अभिनंदन करते हुए, आप तमाम भारतिया राष्टिया कॉंग्रेस के एक-एक कारिकरताओं का, समर्थकों का, मतदाताओं का, देश के कोने-कोने में, किसी भी माध्यम से, इस कारिकरम से जुड़े हुए, कॉंग्रेस परिवार के, एक-एक सदस्य को, पार्टी की अस्थापना दिवस के मौके पर हारदिक बधाई देता हूँ, आपका हारदिक अभिनंदन करता हूँ, दोस्तों, यह हम सब के लिए बरे गर्व की बात है, कि देश की सबसे पहली और सबसे पुरानी राजनितिक दल, जो एक राजनितिक दल नहीं है, जिसने आज के भारत का नियू रखा है, उस पार्टी का हम अस्थापना दिवस मना रहे हैं, यह हमारे लिए गर्व की बात है, जब हम कुछ बात अपने दिमाद में, अपने जहन में उतारने की जरूरत है, सबसे पहली बात यह है, कि जब हम नागपूर में यहां मना रहे हैं, तो जो लोग नागपूर को संग भूमी बनाना चाहते हैं, उनको हम चुनावती देना चाहते हैं, जब तक कॉंग्रेस पार्टी जिन्दा रहेगी जब तक इस देश में एक भी कॉंग्रेसी कारिकर्ता जिन्दा रहेगा अपने रक्त के आखरी कत्रे तक नागपूर को संग भूमी नहीं दिख्षा भूमी बना करके रखेगा इस बात को याद रखिएगा इस बात को याद रखिएगा कि जिस देश में हत्यारों का गाना गाया जा रहा है उस देश में महात्मा गांधी पैदा हुए हैं और महात्मा गांधी ने जिस पार्टी को बनाया है जब तक वो पार्टी जिन्दा रहेगी तब तक आप इंसान को इंसान से नहीं लड़ा सकत हैं हम बोलते रहेंगे रगुपति रागव राजा राम पतीत पावन सीता राम इश्वर अल्ला तेरो नाम सबको सन्मति दे भगवान हम यह तराना गाता रहेंगे इस बात को याद रखिएगा और जब आज हम पूरे देश को यह संदेश देना चाहते हैं भारतिय राष्ट हैं इतनी जोर से आवाज लगाईए कि यह आवाज नागपुर से दिल्ली तक पहुचनी चाहिए आप तयार हैं कि नहीं हम तयार हैं इस देश की जमहूरियत को बचाये रखने के लिए हम तयार हैं इस देश में कमर तोर महंगाई को समाप्त करने के लिए हम तयार हैं इस हम तयार है आजाद देश में आजादी की रख्षा के लिए यहामारा संकल्प है और जब हम इस संकल्प को दुहरा रहे हैं तो एक चुनावती भी हम लोगों को समझना परेगा भाईयों चुनावती यह है कि आप मैंसे बहुत सारे लोगों को इक अनभव हुआ होगा कि जब आप किसी पोकेट मार को ट्रेन में पोकेट मारी करते हुए पकर लेंगे तो पोकेट मार इतना चालाख होता है कि वही जोर से चोर-चोर चिलाना शुरू कर देता है बोलियो होता है और नहीं होता है आज हमारे साथ इस देश की सबसे पुरानी पार्टी इस देश को आजादी दिलाने वाली पार्टी महात्मा गांधी की पार्टी पंड जवाहरला नहरू सुवास चंद्रबोस मौलाना अबुलकलाम आजाद सरदार बल्लब भाई पटेल एनी बेसेंट सरोजनी नाइडू की पार्टी के साथ भी यही हो रहा है कि हमने चोड को चोडी करते हुए फिर से पकर लिया है हमने इनको चंगरेजों के साथ चाय पर चर्चा करते हुए देखा था तो जो चाय बेचने की बात करते थे हमने उनको देश बेचते हुए रंगे हाथ पकर लिया है और जब हमने उनको देश को रंगे हाथ बेचते हुए पकर लिया है तो पोकेटमार को जो पकर लिजेगा तो वो चोड़ चोड़ चिलनाने लगेगा वो कहते हैं कि कॉंग्रेस इस देश में भरस्ता चार ले करके आई एक सवाल हम पूछना चाहते हैं आज आप कॉंग्रेस के नेताओं के घड़ पे ED भेजते हैं पर सो जैसा हा के पिताजी से वही कॉंग्रेस का नेता अगर फोन पे सेटिंग कर ले तो वो ED जो है अपना रास्ता कैसे भूल जाती है वो पता कैसे भूल जाती है इसका मतलब यह है कि जो पार्टी देश की पार्टी है उस पार्टी को देश के आम लोगों के नजर में बदनाम किया गया है और देश के आम लोगों के नजर में इसलिए बजनाम किया गया है कि अगर आप कॉंग्रेस के परती अपनी भावना छोड़ देंगे तो देश में कोई आपकी बात करने वाला नहीं रहेगा इस बात को याद रखिएगा इसलिए इस मंच से मैं आप तमाम लोगों से एक बात की अपील करना चाहता हूँ कि हे कॉंग्रेस के काल करता हूँ जब आप चाय की दुकान पर बैचते हैं जब आप ट्रेंड से यात्रा करते हैं जब आप बसों में चलते हैं जब आप खेतों में चर्चा करते हैं, दफतरों में चर्चा करते हैं, तो एक बात को याद रखिएगा, एक बात को याद रखिएगा, कि सामने वाला जब आपको जलील करता है न, तो वो आपको जलील करने से पहले, अपने मावाब को जलील कर रहा होता है, अपने हमको समझना परेगा कि कॉंग्रेस पार्टी अंग्रेजों से लड़कर के इस देश को आजादी दिलाई आजाद भारत में पहली वार ऐसा हुआ कि दलीतों को और ब्रहमनों को बराबरी का गौट का अधिकार मिला आजाद भारत में पहली वार ऐसा हुआ कि महिलाओं और पुर्षों को बरावरी का वोट का अधिकार मिला आजाद भारत में पहली वार ऐसा हुआ कि राजे राजवारा का वोट भी एक और नाली में उतर करके गटर साफ करने वाले का भी वोट एक ऐसा भारतिय राष्ट ये कॉंग्रेस अस्थापित करके आई मैं कहता हूँ कि जिस पंडी जवाला नहरू को लोग आज संसद में खड़ा हो करके गालियां देते हैं याद रखना मरे दोस्त अगर पंडी जवाला नहरू नहीं होते तो जूट ही सही तुम ये बात आज बोल नहीं पाते कि एक चाय बेचने वाला भी देश का पढ़ान मंतरी बन सकता है कॉंग्रेस का इतिहास ये है कि हम इस देश की आम आवाम के लिए लड़े थे लड़े हैं और लड़ेंगे इसी लिए मान लिया मलिकार जुन खारगे साहब अपने पचास साल के राजनितिक इतिहास में एक कॉंग्रेस के आम कारिकरता से भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस के राष्टिया अध्यक्ष बने हैं ये है कॉंग्रेस पार्टी का लोकतांत्रिक इतिहास ये है इस देश का इतिहास इसलिए आप तमाम कार्करताओं से मैं अपील करना चाहता हूँ कि आज जो देश की हालत है जिस तरीके से किसान आत्महत्या कर रहे हैं जिस तरीके से हर घंटे नौजवान आत्म हत्या कर रहा है इसलिए हमको इस संकल्प के साथ चलना परेगा कि ये हमारी कॉंग्रेस है हम सब की कॉंग्रेस है ये हमारा देश है हम सब का देश है और इसको बचाने के लिए अपने सरीर के आखरे खून के बून तक हमको संघर्ष करना परेगा तो आप बताईए चुनावी हार जीत अपनी जगह पे है देश बचाने के लिए संबिधान बचाने के लिए सबको सिख्षा के लिए सबको काम के लिए आप तयार है की नहीं है अगर आप तयार है तो आखरी बात बोल करके अंग्रेजों की 200 साल की गुलामी से आजादी दिलाई थी, जब हमारे पुर्खे अंग्रेजों की टैंक से नहीं डरे, जब हमारे पुर्खे बलिदानियों का इतिहास बनाया, जब हमारे पुर्खे फांसी के फंदे को हस्ते हस्ते चूम लिया, तो तुम एक बात जान लो भ तो इस देश की बचाने की लराई में सब को सिख्षा के लिए सब को काम के लिए और इस देश के हर आवाम को बरावर के आत्म सम्मान के लिए आप संघर्स करेंगे अगर हम पूरी तरह से संघर्स करेंगे तो आखरी अपील के साथ आखरी बात के साथ अपनी बात खत्म करता हूँ कि कहते हैं कि कैसे आकास में सुराख नहीं हो सकता एक पत्थर तो तब यस से उचा लो यारो अगर कॉंग्रेस का एक एक कारी करता आज भी गांधी को अपने दिलों में बसा करके सरकों पे निकल जाए तो इनको हम सिर्फ हडाएंगे नहीं बलकि एक नए भारत का भार करते हुए आप सबका धनवाद करते हैं अपनी बात को खत्म करूंगा शुक्रिया इनकलाब जिन्दाबाद जै हिंद जै भारत जै कॉंग्रेस